स्वागत है गोकरणा के खुबसूरत और शान्त ओम बीच में यह अनुखा समुत्रतट अपने प्राकुरूतिक अकार के कारण ओम के पवित्र हिंदु प्रतिक से अपना नाम प्राप्त करता है जैसे ही आप सुनेहरी रेट पर कदम रखते हैं और अरब सागरी की ओर देखते हैं आपको इस समुत्रतट का घुमावदार किनारा ओम के दो चापो जैसे दिखेगा जो वास्तों में देखने लाइक होता है ओम भी सिर्फ अपने आकार के लिए ही नहीं जाना जाता बलकि यह प्राकुरूतिक संदर्ता और अध्यात्मिक महद्व का एक अनुठा संगम है चांत पानी इसे तैराकी के लिए अदर्श बनाते हैं और यहां के केले की नाव और जेट की स्कीज जैसी जल क्रिडाय रोमांच प्रेमियों को अकर्शित करती है चक्तानी पहाड़ियों और हरी भरी वनस्पच्यों से जिराय समुद्रतट खासकर सुर्योदे और सुर्यास्ता के समय अद्बुद्रुस्त प्रस्तुत करता है जब पूरा आकाश नारंगी और गुलाबी रंग में रंग जाता है अगर आप शांती के साथ समय बिताना चाहते है तो यहां का चांत वातरोन, ध्यान और विश्राम के लिए उपवयुकत है तड़ पर बैटकर लहरों की मधुर्द्वनी का आनंद लेना भी एक खास अनंग है गुक्तर अपने पवित्र मंदूरंग के लिए जाना जाता है, जो इस जगह को एक अध्धात्मिक उर्जा से भर देते है ओम बीच न केवल एक समुद्र तठे बलकि यह प्रकृति और अध्धात्मिक अता से जुड़ने के लिए एक शांती स्थल भी है चाहे आप रुमांच के लिए आये हो या सुकुन के लिए ओम बीच आपको एक अविस मरेनिया अनभू परदान करे लिया